गवर्नमेंट का एक अनाउंसमेंट आया दोस्तों 8 जून को। उस अनाउंसमेंट के तहत यह बोला गया कि वो टैक्स पेयर्स जिनको निल GST Return फाइल करना है महीने का, वो SMS के थ्रू भी फाइल कर सकते हैं। निल GST Return पहले आपको बता समझा दूं दोस्तों, निल GST Return का मतलब होता है कि आपको किसी भी तरीके की पैसे को सरकार को ना तो देना है, ना सरकार से किसी भी तरीके का पैसा लेना है GST के अंदर। पैसा देना लेना आप इस हिसाब से कंपेयर कर सकते हो कि देखिए हर साल दोस्तों आप एक आईटीआर रिटर्न भी फाइल करते हैं। उस आईटीआर रिटर्न में आप बताते हैं सरकार को कि भाई आपने कितना पैसा कमाया, कितना इनकम टैक्स आपने दे दिया। अगर आपने ज्यादा दिया है तो सरकार से आपको इतना इनकम टैक्स वापस लेना है, अगर आपने कम दिया है तो आपको सरकार को उतना ही इनकम टैक्स ज्यादा देना है। तो ये आईटीआर रिटर्न में होता है। GST Return में भी कुछ इस तरीके का ही होता है दोस्तों। GST Return को अगर आप देखोगे तो जीएसटीआर 1 से लेके जीएसटीआर 11 तक फॉर्म्स होते हैं उसमें, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म होता है जीएसटीआर 3B। तो सरकार ने यह बोला है कि जिनका निल GST Return है, यानी जिनकी पूरे महीने में एक भी इनवॉइस जनरेट नहीं हुई है, उनको जीएसटीआर 3B फॉर्म भरने की जरूरत ही नहीं है। वो बस एक सिंपल सा SMS भेज के अपना निल रिटर्न फाइल कर सकते हैं। वो SMS 14409 पे भेजना है। ये नंबर याद रखिएगा, पीसीएस वन लाइनर्स में पूछा जा सकता है। अब दोस्तों देखो, यहां पे मुझे ये समझ में आया कि आपको GST के बारे में कुछ चीजें बतानी चाहिए। देखिए GST लागू हो रखा है, पहले सेंट्रल एक्साइज लगता था गुड्स पे और सर्विसेज पे लगता था सर्विसेज टैक्स, दोनों को मिला के अब कर दिया है goods and services tax. तो ये goods and services tax कैसे किया जाता है, इस जीएसटीआर 3B में क्या होता है, ये सब हम लोग इस वीडियो में देखेंगे दोस्तों। ये पूरा का पूरा GST Return कैसे फाइल किया जाता है, इसको हम लोग यहां समझने की कोशिश करेंगे। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स लाइक का बटन जरूर दबा दीजिए और अब तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें। अब ये देखिए जीएसटीआर 3B क्या होता है। जीएसटीआर 3B एक सिंपल सा रिटर्न होता है जिसमें समरी होती है। किस चीज की समरी होती है? आपने कितने गुड्स बना के बाहर भेजे हैं, आउटवर्ड सप्लाईज। अब वो आउटवर्ड सप्लाईज डोमेस्टिक मार्केट में भी बेची जा सकती हैं या देश के बाहर एक्सपोर्ट भी की जा सकती हैं। और आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या है और आपको कितना टैक्स पे करना है सरकार को, ये आता है जीएसटीआर 3B में। ये सब चीजें ऑटोमेटिकली निल हो जाएंगी अगर आपने किसी भी तरीके की प्रोडक्शन नहीं की है, किसी भी तरीके का आप कह सकते हैं सेलिंग नहीं की, किसी को बेचा नहीं तो कोई इनवॉइस जनरेट हुई नहीं। जब कोई इनवॉइस जनरेट ही नहीं हुई तो फिर आप क्या GST भरोगे और क्या GST वापस लोगे। अब यहां पे हम लोग GST के कंसेप्ट को समझने की कोशिश कर रहा हूं। इस कंसेप्ट को समझाने के लिए मैं मान के चलूंगा कि हर स्टेज पे 10% का GST लगाया जा रहा है। हालांकि GST रेट्स अलग हैं, 5%, 12%, 18%, अलग-अलग कमोडिटीज पे अलग-अलग GST, पर मैं यहां पे GST 10% मान के चल रहा हूं। मान लीजिए एक मैन्युफैक्चरर है, ओके, इस मैन्युफैक्चरर को मान लेते हैं ए, और यहाँ पे चार और मैन्युफैक्चरर्स हैं, वन टू थ्री फोर। ये ए मैन्युफैक्चरर कुछ बना रहा है और इस ए चीज को बनाने के लिए उसने चार लोगों से सामान खरीदा। सिंपल, हर स्टेज पे जीएसटी को मैं दस परसेंट मानूँगा। मान लीजिए वन ने जो सामान बेचा ए को वो पच्चीस रुपए का था, टू ने जो ए को बेचा वो पैंतीस रुपए का था, थ्री ने जो ए को बेचा वो दस रुपए का था, और फोर ने जो ए को बेचा वो तीस रुपए का था। दस परसेंट का जीएसटी है मान लीजिए, तो अगर ढाई रुपए का सामान बेचा तो जीएसटी कितना हो गया, ढाई रुपए का। पैंतीस रुपए का सामान पे जीएसटी हो गया साढ़े तीन रुपए का, दस रुपए के सामान पे एक रुपए का, तीस रुपए के सामान पे तीन रुपए का। सिंपल जीएसटी कंसेप्ट क्या होता है कि भाई कंज्यूमर जीएसटी पे करेगा। फॉर एग्जाम्पल आपको आईएएस की कोचिंग करनी है, आप गए दिल्ली में, दिल्ली में किसी हाई फाई इंस्टीट्यूट में एक लाख रुपए की आपने कोचिंग कर ली, उस एक लाख रुपए को जब आप पे करोगे तो उस एक लाख रुपए में आपका जीएसटी इंक्लूडेड होगा और वो जीएसटी आपकी कोचिंग इंस्टीट्यूट आपके बिहाफ पे जाके सरकार को भरेगी। तो चूँकि यहाँ पे सामान बेच रहे हैं वन टू थ्री फोर, तो ये अपना जीएसटी खुद जाके सरकार को भरेंगे। तो जो पच्चीस रुपए का सामान जिसने ए को बेचा है वो ढाई रुपए सरकार को भरेगा जीएसटी। जिसने पैंतीस रुपए का सामान बेचा है सेकंड नंबर का मैन्युफैक्चर वो साढ़े तीन रुपए जीएसटी भरेगा। उसी तरीके से तीसरे नंबर वाला एक रुपए जीएसटी, चौथे नंबर वाला तीन रुपए जीएसटी। इस हर ट्रांजैक्शन के लिए एक इनवॉइस जनरेट होगी। तो यहाँ पे पच्चीस रुपए की इनवॉइस जनरेट होगी जिसमें ढाई रुपए जीएसटी लिखा होगा, और इस पहली वाली इनवॉइस में पहले वाले जो प्रोड्यूसर है वन प्रोड्यूसर का जीएसटी नंबर होगा और जो खरीदार है उसका जीएसटी नंबर होगा। सिमिलरली दूसरे नंबर पे तो जो इनवॉइस जनरेट हो रही है उसमें वैल्यू लिखी होगी पैंतीस रुपए, ये लिखा होगा कितना जीएसटी कलेक्ट किया गया साढ़े तीन रुपए। जिसने सामान को बेचा दूसरे नंबर वाला पर्सन, इसका जीएसटी नंबर, जिसने खरीदा उसका GST number. Similarly for three and four. ठीक है दोस्तों, तो आप देखते हैं कि ए को ये सामान टोटल कितने रुपए का पड़ा, तो पच्चीस प्लस पैंतीस साठ, दस सत्तर और तीस सौ रुपए, और सौ रुपए में दस रुपए का जीएसटी, तो ए ने सामान खरीद लिया एक सौ दस रुपए का। अब यहाँ पे देखिए क्या है, चार इनवॉइसेस एग्जीक्यूट हो रही हैं दोस्तों। मान लीजिए पहले वाले केस में I one, दूसरे वाले केस में आई टू, तीसरे वाले केस में I three, चौथे वाले केस में आई फोर। तो ये जो अलग अलग मैन्युफैक्चरर्स थे ना वन टू थ्री फोर, इनका अपना खुद के जीएसटी पोर्टल पे इनको लॉगिन करना है। उस जीएसटी पोर्टल पे जाके वो इनवॉइस नंबर इनको अपलोड करनी है जीएसटी पोर्टल पे, जिसके तहत उन्होंने ए को सामान बेचा है। और ए भी अपने जीएसटी पोर्टल पे जाके इन चारों इनवॉइस नंबर्स को मेंशन करेगा। वन टू थ्री और फोर अपने जीएसटी पोर्टल पे क्या लिखेंगे कि हमने भाई पच्चीस रुपए का सामान बेचा जिसमें ढाई रुपए का हमको जीएसटी मिला है ए से, और ये ढाई रुपए हम सरकार को जमा कर रहे हैं। उसी तरीके से सेकंड वाला साढ़े तीन रुपए सरकार को जमा करेगा, तीसरा वाला एक रुपए सरकार को जमा करेगा, चौथा वाला तीन रुपए सरकार को जमा करेगा। तो टोटल दस रुपए चलेगा सरकार के पास। ये दस रुपए आए किसकी जेब से? ए की जेब से आए। तो ए जब अपना जीएसटी थ्री बी भरेगा तो उसमें लिखेगा कि भाई मैंने एक सौ दस रुपए टोटल पे किए हैं, जिसमें से दस रुपए जीएसटी पे किया है और वो दस रुपए मैं ऑलरेडी सरकार को दे चुका हूँ। तो यहाँ पे इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा दस रुपए का इस ए को।
क्योंकि दस रुपए का GST वन टू थ्री और फोर ऑलरेडी सरकार को दे चुके हैं और वो दस रुपए आए कहां से हैं? ए की जेब से। तो ए के पास ऑलरेडी इनपुट टैक्स क्रेडिट आ गया दस रुपए का। अब मान लीजिए जो भी सामान के लिए इसने रॉ मटेरियल लिया था वन टू थ्री फोर से, उस सामान को इसने बनाया और वो सामान बन गया मान लीजिए एक सौ पचास रुपए का उसने बना के भेजा होलसेलर को, तो होलसेलर को उसने भेजा एक सौ पचास रुपए का बना के। ओके, अब एक सौ पचास रुपए का दोस्तों बना के भेजा है, अगर GST इंक्लूड कर दिया जाएगा एक सौ पचास रुपए का तो डब्ल्यू को कितने पैसे देने पड़ेंगे? डब्ल्यू को देने पड़ेंगे दस परसेंट, तो ये हो जाएगा एक सौ पैंसठ रुपए। तो ए ने सामान को बेचना चाहा एक सौ पचास रुपए में, लेकिन चूंकि उसके ऊपर दस रुपए का GST लग, दस परसेंट का GST लगाना है, तो एक सौ पचास में दस परसेंट का GST लगा कितना हो गया? एक सौ पैंसठ रुपया। यानी कि इस होलसेलर को कितना पे करना पड़ा ए को? एक सौ पैंसठ रुपया। उस एक सौ पैंसठ रुपए में से जो ए है वो डेढ़ सौ रुपए अपने पास रखेगा और पंद्रह रुपए सरकार को देगा। तो यहां पे ए को पे करने हैं पंद्रह रुपए सरकार को, लेकिन अपने जीएसटीआर थ्री बी में ए क्या लिखेगा? अपने जीएसटीआर थ्री बी में ए लिखेगा कि भाई मैंने सरकार को केवल पांच रुपए दिए। क्यों? क्योंकि दस रुपए तो मेरी जेब से पहले ही जा चुके हैं। तो यहां पे ये जो ए है ना वो अपने इनपुट टैक्स क्रेडिट का इस्तेमाल करेगा, और वो इनपुट टैक्स क्रेडिट क्या था? दस रुपए था। अब ये मैं आपको केवल एक ट्रांजैक्शन के लिए बता रहा हूं दोस्तों, किसी भी एक पार्टी की एक महीने में बहुत सी ट्रांजैक्शंस होती हैं, मैं बस यहां पे एक सामान में समझा रहा हूं। तो ए ने पहले जब उस सामान को खरीदने के लिए जब GST एसटी भरा तो भाई दस रुपए का GST भर दिया, वो उसका इनकम टैक्स क्रेडिट हो गया। जब उसने होलसेलर को बेचा तो उसको एक सौ पैंसठ रुपए मिला, जिसमें से पंद्रह रुपए GST था, लेकिन दस रुपए का इनकम टैक्स क्रेडिट वो पहले ले चुका है, तो केवल एक्स्ट्रा कितना पे करेगा? पांच रुपए पे करेगा और अपने इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम कर लेगा। समझ गए दोस्तों? उसी तरीके से ये होलसेलर आगे रिटेलर को बेचेगा, तो हो सकता है ये होलसेलर आगे रिटेलर को दो सौ रुपए में बेचना चाहे, बट दस परसेंट की वजह से दो सौ बीस रुपए में बेचे। ओके, तो इस तरीके की चीजें स्टेप बाय स्टेप दोस्तों आगे बढ़ती रहती है। इस तरीके से GST का कंसेप्ट काम करता है। तो यहां सोर्स से ए के पास आया और ए से अगले स्टेप पे क्या, तो दो स्टेपों में आपको यह समझ में आ जाना चाहिए कि GST की जो हैंडलिंग होती है वो किस तरीके से होती है, किस तरीके से इनपुट टैक्स क्रेडिट आता है, किस तरीके से आउटवर्ड सप्लाई आती है। तो एक के एग्जाम्पल में मैंने आपको समझा दिया, आउटवर्ड सप्लाई गई डब्ल्यू के पास, उससे आया कुछ GST, इनवर्ड सप्लाई से उसने कुछ GST दिया था, दोनों को उसने बैलेंस कर दिया जीएसटीआर थ्री बी में। और अभी जीएसटीआर थ्री बी में क्या बोला गया है कि भाई अगर आपकी कोई इनवॉइस जनरेट ही नहीं हुई है एक महीने की, तो कोई जरूरत नहीं है कुछ फाइल करने की, सीधे सीधे आप नील कर दीजिए उसको SMS से। ओके, अब देखिए यहां पे दोस्तों ये जो चीज मैंने आपको बताई होगी ये हो गई अगर आप अपने बनने वाले सामान को डोमेस्टिक मार्केट में भेज रहे हो। मान लीजिए अगर इसी सामान को आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, मान लेते हैं कि इसी सामान को आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, उस केस में देखिए दोस्तों क्या होगा।
यहाँ पे वन टू थ्री और फोर चारों हैं। ये ए मान लीजिए एक एक्सपोर्टर है, उसने भाई चारों से सामान लिया, उसके 110 रुपए दिए और उसके बाद उसने 110 रुपए के सामान को कर दिया एक्सपोर्ट। एक्सपोर्ट में मैं आपको दोस्तों बता दूँ कि देखिए जीएसटीआर फ़ाइल करना पड़ता है एक्सपोर्ट में भी। हालाँकि जीएसटीआर चार्ज नहीं किया जाता एक्सपोर्टर से। अगर आपने किसी चीज़ को डोमेस्टिक मार्केट में बेचा है तो आपको सरकार को जीएसटी भरना पड़ेगा, लेकिन अगर आप उस चीज़ को एक्सपोर्ट कर रहे हैं देश के बाहर तो आपको जीएसटी भरने की ज़रूरत नहीं है, और अगर आपने भर दिया है तो आपको रिटर्न मिलेगा। कैसे बताता हूँ क्या होता है दोस्तों, ये वन टू थ्री और फोर ये लोग भी केवल 25 35, ये 25 का बेच रहा था, ये 35 का बेच रहा था, ये 10 का बेच रहा था, ये 30 का बेच रहा था। अब ये वन टू थ्री फोर भी तो बल्क में काम करते होंगे, केवल 25 35 10 और 30 रुपए की चीज तो बेची नहीं होगी, इनके भी लाखों रुपए की खरीद फरोख्त रही होगी। तो अगर मान लीजिए इन वन टू थ्री फोर वालों को पता है कि इनका सामान एक्सपोर्ट करना है, तो अपनी कंसर्न्ड जीएसटी रेंज में जाके ये बॉन्ड फाइल करेंगे, जिसको बोला जाता है एलयूटी बॉन्ड। और उस एलयूटी बॉन्ड में अपने कंसर्न जीएसटी रेंज के ऑफिसर्स को ये बताएँगे कि भाई ये जो चीज है ये एक्सपोर्ट होने वाली है, और उस पर ये लोग जीएसटी फाइल नहीं करेंगे। फिर जब सामान ए के पास आ जाएगा तो ऑब्वियसली बात है ए कितना रुपया पे करेगा यहाँ पे, ए यहाँ पे पे करेगा सौ रुपया, और ए भी सामान एक्सपोर्ट करेगा। ए जब सामान एक्सपोर्ट करेगा तो एक शिपिंग बिल फाइल करेगा। उस शिपिंग बिल में उस पूरे सामान की वैल्यू होगी जिसको एक्सपोर्ट किया जा रहा होगा, ठीक है। और वहाँ पे उस शिपिंग बिल में लिखा होगा कि क्या इसने जीएसटी पेड किया है या ये एलयूटी में एक्सपोर्ट कर रहा है। एलयूटी में एक्सपोर्ट करने का मतलब क्या है दोस्तों कि ये जीएसटी पे नहीं कर रहा। अब इस ए की भी कोई कंसर्न जीएसटी रेंज रही होगी, उस रेंज में इस सामान को या तो ये पे कर सकता है या एलयूटी में एक्सपोर्ट कर सकता है। बहुत ध्यान से सुनिए दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बता रहा हूँ। जो ओरिजिनली सामान को सप्लाई कर रहे थे वन टू थ्री और फोर, इनकी अपनी जीएसटी रेंज है। ये जो ए सामान को बना रहा है इसकी अपनी जीएसटी रेंज है। ये वन टू थ्री फोर के पास ऑप्शंस है कि वो अपनी कंसर्न जीएसटी रेंज में एलयूटी बॉन्ड के अंदर सामान को भेज सकते हैं, और अगर एलयूटी बॉन्ड के अंदर नहीं भेज रहे तो पेड में भेज सकते हैं। इस ए के पास भी ये चांस है, अगर वो चीजों को एक्सपोर्ट कर रहा है तो वो पेड कर सकता है जीएसटी को या एलयूटी बॉन्ड के अंदर भेज सकता है। अगर वो एलयूटी बॉन्ड के अंदर भेजेगा तो शिपिंग बिल पे लिखा होगा एलयूटी, ओके, और आपका सामान हो जाएगा एक्सपोर्ट। सिंपल सी बात है। फिर जब सामान एक्सपोर्ट हो जाएगा तो ये ए अपनी कंसर्न जीएसटी रेंज में जाके उस शिपिंग बिल को जमा करेगा और उस शिपिंग बिल की कॉपी देगा वन को, टू को, थ्री को, फोर को, और ये वन टू थ्री फोर भी जाके उस शिपिंग बिल को अपनी कंसर्न जीएसटी रेंज में जमा करेंगे। क्योंकि अगर वन टू थ्री फोर और ए ने उस कंसर्न्ड शिपिंग बिल को अपनी जीएसटी रेंज में जमा नहीं किया तो जीएसटी अथॉरिटी उनसे बोलेगी कि आपके एक्सपोर्ट का प्रूफ कहाँ है, और अगर अगर आपने एक्सपोर्ट नहीं भरा है तो जीएसटी भरिए।
समझ गए दोस्तों? यानी कि इस एलयूटी बॉन्ड से हो क्या रहा है, इस एलयूटी बॉन्ड से ये प्रूफ मिल रहा है कि भाई ये चीज एक्सपोर्ट हो रही है। और फाइनली केस को क्लोज करते वक्त ये लोग शिपिंग बिल मांगते हैं, यानी concern GST range shipping bill मांगेगी। मान लीजिए कि इस वन टू थ्री फोर वाले ने जीएसटी को पे कर दिया, एलयूटी बॉन्ड के अंदर एक्सपोर्ट नहीं किया। पे करने के बाद भी, अब चूंकि मैंने आपको बताया कि एक्सपोर्ट्स पे जीएसटी नहीं लगते, तो पे करने के बाद भी जब ए यहां से एक्सपोर्ट कर देगा, इसको शिपिंग बिल मिल जाएगा ए को, तो शिपिंग बिल की कॉपी ये वन को देगा। ये वन वाला जाके शिपिंग बिल दिखाएगा अपनी जीएसटी रेंज में कि देखिए मैंने इस सामान को एक्सपोर्ट कर दिया, और जितना जीएसटी इसने पे किया था अपनी रेंज को, उतने का इसको रिफंड मिल जाएगा। समझ गए दोस्तों? तो जीएसटी जब एक्सपोर्ट पे कलेक्ट किया जाता है ना दोस्तों, तो उस एक्सपोर्ट वाले जीएसटी का रिफंड मिल जाता है पार्टी को, और वही सामान अगर डोमेस्टिक मार्केट में बेच दिया गया तो कोई भी GST Return नहीं मिलता। हमारे एक्सपोर्ट्स कॉम्पिटिटिव हो सके इसलिए हमारे एक्सपोर्ट्स पे जीएसटी नहीं भरा जाता। अगर भरा भी जा रहा है तो उसका रिफंड मिल जाएगा। अगर आपने एलयूटी बॉन्ड के अंदर चीजों को एक्सपोर्ट किया है तो अपनी जीएसटी रेंज में आपको जाकर दिखाना पड़ेगा कि देखिए मैंने इस चीज को एक्सपोर्ट किया है, और अगर आप अपना प्रूफ नहीं दिखा पाए कि आपने इस चीज को एक्सपोर्ट किया है तो वो आपसे जीएसटी मांगेंगे। और अगर आपने जीएसटी पे भी कर दिया है, जिस चीज को अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो तो एक्सपोर्ट का प्रूफ दिखा के अपने पेड जीएसटी को आप अपनी कंसर्न जीएसटी रेंज से वापस ले सकते हो। और आजकल ये सब चीजें ऑनलाइन हो रही हैं। ये पूरा प्रोसेस है जीएसटी का दोस्तों। अगर डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए चीज बनी है जीएसटी पे करना पड़ेगा, अगर एक्सपोर्ट के लिए चीज बनी है तो जीएसटी पे करने के बाद वापस भी मिल जाएगा, या जीएसटी पे मत करिए। अब गवर्नमेंट के ऊपर यही कुछ दिन पहले इल्जाम लगाया था कि जो टोटल जीएसटी कलेक्शंस थे, उन टोटल जीएसटी कलेक्शंस को गवर्नमेंट ने बता दिया कि भाई ये हमें पूरा पैसा जीएसटी से मिल रहा है, जबकि वो गलत था। बहुत सारा उस जीएसटी कलेक्शन का रिफंड भी गया था। रिफंड चला जाएगा ना, अगर आपने जीएसटी भर दिया और चीज को एक्सपोर्ट कर दिया तो उसका तो रिफंड आएगा, तो वो पैसा सरकार का थोड़ी ना, वो तो एक्सपोर्टर का ही था। एक्सपोर्टर ने बस ये दिखाने के लिए कि मैंने एक ट्रांजैक्शन किया, जीएसटी भर दिया, बाद में उसको जीएसटी वापस चाहिए। तो जीएसटी एक्चुअली में करने की कोशिश क्या कर रहा है दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल जीएसटी क्या कर रहा है, आपको यहां पे देखिए दोस्तों, ये जो ए वाला एग्जांपल मैंने बताया था, ए ने फर्स्ट स्टेप पे जो दस रुपए बढ़े उस दस रुपए का इनपुट टैक्स क्रेडिट बाद में आराम से ले लिया। ये चीज सेनवैट में नहीं होती थी, Value Added Tax में नहीं मिलती थी, बट इस जीएसटी में बहुत आराम से मिल रही है। दूसरा जीएसटी से क्या हुआ कि जितने भी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं वो सब ऑन रिकॉर्ड आ रहे हैं। भले ही उसका पैसा, भले ही एक्सपोर्ट का पैसा सरकार को नहीं मिल रहा है, पर सरकार को यह जानना है कि एक्सपोर्ट के प्रोसेस में हर लेवल पे कितनी खरीद फरोख्त हुई। उसको जानने के लिए या तो एलयूटी बॉन्ड का कॉन्सेप्ट अंदर लाया गया या फिर जीएसटी पेड का कॉन्सेप्ट अंदर लाया गया। दोनों से सरकार को यह पता चल जाएगा कि एक्चुअली एक्सपोर्ट में कितने की खरीद फरोख्त हुई मार्केट में।
तो ये था पूरा चेन, एक जीएसटी कैसे ऑपरेट करती है। थोड़े अलग तरीके की वीडियो बनाई है फ्रेंड्स, थोड़ी ज्यादा ट्रिकी हो गई है। बार बार अगर आप वीडियो को देखोगे तो चीजें आपको जरूर समझ में आएंगी। मैं थोड़ा सा कुछ ऐसी चीजें आपको बताने की कोशिश करता हूं जो कहीं और आपको नहीं मालूम पड़ जाए, जो थोड़ी सी मुश्किल है। किसी भी वीडियो में मैं किसी टेक्स्ट को पढ़ता नहीं हूं ताकि आप ज्यादा से ज्यादा जान पाए। पता नहीं वीडियो आपको कैसी लगी, काम की लगी नहीं लगी। टैक्स रिफॉर्म्स में लेके आप इस एग्जाम्पल को कोट करके नंबर पा सकते हैं। जीएस थ्री में economy के अंदर आप इन चीजों को कोट कर सकते हो। तो I hope video पसंद आई हो दोस्तों। अपने कमेंट्स के थ्रू अपने जो भी विचार हैं इस वीडियो के बारे में जरूर बताइएगा। Good bye.